So hey guys and welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपने वीडियो के टाइटल में देख ही लिया होगा, ये HCS जो Haryana PCS का फॉर्म निकला है उसके रिगार्डिंग है ये, जिसमें कि कुछ चेंजेस लाए गए हैं फॉर्म के अंदर। तो वो सारे चेंजेस हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि आपको कोई दिक्कत ना हो फॉर्म भरने के लिए। तो मैंने कल भरा था ये फॉर्म, तो उसके बाद मेरे को कुछ लोगों ने पूछा था कि क्या-क्या इसमें नए चेंजेस हैं और कैसे फोटोग्राफ का कुछ है, डॉक्यूमेंट्स पहली बारी अपलोड करने हैं आपको प्रीलिम स्टेज पे ही, पहले ये मेन स्टेज पे लिए जाते थे, आपकी प्रीलिम स्टेज पे ही आपको अपलोड करने हैं। तो उनकी कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए उनको, कैसे वन एम बी तक कंप्रेस करना है, तो ये सारे के सारे इश्यूज हम आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो नए फॉर्म में क्या-क्या चेंजेस हैं, कौन-कौन से नए कॉलम्स लाए गए हैं, क्या-क्या आपको डेटा चाहिए जो कि आपको पहले से ही आपके पास रेडीली अवेलेबल होना चाहिए फॉर्म भरने से पहले, जो कि आप शुरू करेंगे उससे पहले आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से होने चाहिए, कौन से फॉर्मेट में होने चाहिए, ये सब हम आज डिस्कस करेंगे। इसमें मैं आपको दिक-, बाद में बताऊंगा भी कि यदि आपको फोटो को रिसाइज करने में कोई दिक्कत आ रही है तो वो कैसे करनी है आपको सॉल्व। ठीक है, ऐसे ही डॉक्यूमेंट्स को कंप्रेस करने में कोई दिक्कत आ रही है या वन एम बी से कम में नहीं हो रहे हैं आपके डॉक्यूमेंट्स, तो कैसे उसे करना है, ये सारे के सारे टॉपिक्स हम आज कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे, मैं आपको हमेशा की तरह यही कहूंगा, वीडियो को अंत तक देखना। अगर आपको यूजफुल लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वरना कोई बात नहीं। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो आने वाले टाइम में जो पीछे prelims सीरीज हमने रोक दी थी, अब 2023 की prelims एसी सीरीज जो कि हमारी फ्लैगशिप सीरीज है उसको दोबारा स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अब prelims के बहुत सारे एग्जाम दोबारा आने वाले हैं, यूपी पीसीएस का भी आने वाला है, ठीक है, हरियाणा, एमपी, सब के सब यूपीएससी, ये सारे के सारे मई और जून में होंगे। तो ये सारे हम रीस्टार्ट करेंगे। बजट के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, बजट का भी वीडियो बनाएंगे। हरियाणा स्पेसिफिक जो कि हमारे करंट अफेयर्स हैं वो सारे हम डिस्कस करने वाले हैं आने वाले टाइम के अंदर। तो यदि आप नए हैं तो देख लेना, अगर आपको यूजफुल लगे पुराने वीडियोस तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, वरना कोई बात नहीं। तो आइए शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो, जिसमें कि हम, जैसे कि मैंने आपको ये पांच टॉपिक बताए हैं, ये सारे कवर करेंगे। ठीक है कि दोस्तों, अब ये फॉर्म मैंने अपना भर लिया था, उसके बाद जैसे कि मैंने कहा मेरे को क्वेरीज आई थी, तो मैं आपको पूरा प्रोसीजर तो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि उसमें आधार नंबर से दोबारा रजिस्टर नहीं कर पाऊंगा मैं, लेकिन मैं आपको सारी डिटेल्स अपने फॉर्म के हिसाब से ज़रूर दिखा दूंगा कि मैंने कैसे भरा है और कैसे मैंने अपने कौन-कौन से डॉक्यूमेंट कैसे रिसाइज वगैरह किए हैं, फोटो कैसे रिसाइज की है। क्योंकि पहले क्या होता था, फोटो जो थी वो आपकी पुरानी वाली चल जाती थी, लेकिन अब नहीं चलेगी आपकी पुरानी वाली, आपको रिसाइज करनी पड़ेगी। ये 150 बाय 150 पिक्सल का ये नया इन्होंने ऐड कर दिया फोटो में। डॉक्यूमेंट्स में मैंने जैसे कि कहा कि ये पहली बार ही ले रहे हैं प्रीलिम स्टेज पे। उसके बाद आपको चॉइसेस बतानी है, प्रेफरेंसेस बतानी है आपकी पोस्ट की, तो वो भी prelims में पहली बार ही हो रहा है। I think HCS में जनरली मेन स्टेज पे ही भरवाई जाती थी, वो भी फिजिकल फॉर्म जाता था तो उसमें भरते थे। तो यहाँ पे आपको पहले से ही ये सब तैयार करना है, तो ये सब देखते हैं। ठीक है।
तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एक्चुअली मैंने जैसे कहा कि ये मेरा अपना वो है कि मैंने कैसे भरा है, आपका डेफिनेटली तरीका अलग हो सकता है, आप डिफरेंट तरीके से स्कैन कर सकते हैं डॉक्यूमेंट, फोटोज, पर ये बेसिक तरीका जो मैंने यूज़ करा है, आपका डेफिनेटली अलग हो सकता है, ठीक है। और यदि दोस्तों इसके अलावा भी कोई क्वेरी, क्वेरी है आपकी तो कमेंट्स में आप ज़रूर पूछ सकते हैं, डिस्कस कर लेंगे हम लोग। अगर कोई क्वेरी आएगी तो, तो कमेंट्स में आप ज़रूर बता देना। और अगर आपको लगता है कि मैंने गलत भरा है फॉर्म, आपका तरीका सही है, तो वो भी आप बता देना, देख लेंगे उसको भी कैसे उसको ठीक करना है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं पहले डॉक्यूमेंट्स और क्या-क्या आपको परक्विजिट्स चाहिए इसके लिए, कि क्या-क्या आपके पास पहले से ही रेडीली अवेलेबल होनी चाहिए चीज़ें इसको फॉर्म को भरने के लिए। तो सबसे पहले ये तो हर बार ही होता है, valid mobile number, email ID, ये आपके पास होना ही चाहिए, तो इसको ज़्यादा नहीं करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें जैसे कि मैंने कहा टेंथ क्लास ऑनवर्ड्स, अगर आपने ग्रेजुएशन तक तो चाहिए चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन आपकी स्कैन कॉपीज चाहिए किस किस की, मार्कशीट्स की और सर्टिफिकेट्स की। इनको अलग-अलग पीडीएफ में बनाना है आपको, अरेंज करना है, ये सारी चाहिए आपको ये, ठीक है। पोस्ट प्रेफरेंसेस, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पोस्ट ये पहली बारी मांग रहे हैं प्रीलिम स्टेज पे, तो आप प्रेफरेंस ऑर्डर में आपको रेडी रखनी है, ठीक है। उसके बाद ही आप इस फॉर्म को भरना शुरू करना, नहीं तो फॉर्म भरते वक्त आप गलत चॉइसेस भी कर सकते हो। तो इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग हो आपकी, इसके लिए आप पहले किसी से डिस्कस कर लेना, आपके जैसे कोई दोस्त यार हो हरियाणा गवर्नमेंट में, किसी को आप जानते हो जो कि आपको गाइड कर सके कि किस, उसमें, ये नए बच्चों के लिए स्पेशली, पुरानों को तो सबको पता ही है कि कैसे भरनी है प्रेफरेंसेस, ठीक है। Duly Signed scanned photograph. अब प्रॉब्लम क्या है कि जो आप, आप इसका एडवर्टीजमेंट पढ़ेंगे या फिर आप जो इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे ना फॉर्म भरने से पहले जो साइट पे मिलती है, उसमें कहीं ये Duly Signed वर्ड नहीं लिखा है। लेकिन जब आप फॉर्म भरने लगेंगे और जब लास्ट स्टेज पे पहुंच जाएंगे, सब कुछ अपलोड वगैरह कर देंगे, तो ये प्रॉब्लम आ जाएगी कि Duly Signed स्कैन्ड Photograph चाहिए आपको। तो पुरानी फोटोग्राफ आप यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसमें साइन करके आपको अपलोड करनी है इसको, ठीक है। अब ये कैसे करना है, इसके अंदर पिक्सल जो डेढ़ सौ पिक्सल की मैक्सिमम लिमिट लगा दी है, इसको कैसे फॉलो करना है, तो ये सब देखेंगे, क्योंकि ये पुराने फॉर्म में नहीं था। आप सीधा उसमें सिर्फ एमबी की होती थी कि सौ के बी तक आपको डालनी है फोटो, तो ये पहली बारी चेंज लाया कि पिक्सल्स की भी आपको डायमेंशंस देखनी है, तो ये देख लेंगे कैसे आप कर सकते हैं अलग-अलग सॉफ्टवेयर के हिसाब से और मैंने कैसे की थी, ठीक है। और स्कैंड सिग्नेचर, ये भी इसमें भी वही चेक लगा दिया इन्होंने। अगर ये पिक्सल्स को आप कंप्लाई नहीं करेंगे ना तो आपकी अपलोड नहीं होगी फोटो, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हाइट एंड चेस्ट मेजरमेंट्स, ये भी पहली बार ही ले रहे हैं, पता नहीं क्यों। ये सिंपल सी आप घर में आपके पास कोई टेप वेप होगी, मेजरिंग टेप या इंची टेप जिसे बोलते हैं, उससे आप मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास सारी होनी चाहिए। हाइट सेंटीमीटर्स में जैसे आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चेस्ट मेजरमेंट आप इंचेस में भी लिख सकते हैं, उसमें आप पूरा टाइप कर सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको बेसिक फॉर्म दिखा देता हूँ, आपको स्टार्ट कैसे करनी है। ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ही दिखाऊंगा मैं आपको अलग-अलग, मैंने अपने फॉर्म में से, क्योंकि मैं दोबारा जैसे कि मैंने कहा आधार नंबर से इन्होंने इसको यूनिक की बना दिया है, तो आधार नंबर से ही लिंक्ड है, तो मैं दोबारा नहीं भर पाऊंगा, तो इसलिए मैं आपको अपने फॉर्म में से दिखा दूंगा, ठीक है। लेकिन पहले मैं आपको दिखाता हूँ साइट से आपको कैसे करना है।
ठीक है, तो जैसे कि आप जाएंगे H P S C dot gov dot in पे, तो यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको दिया गया है click here to apply application forms. ठीक है, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये आ रहे हैं बहुत जो जो ओपन है अभी। तो ये आपको advertisement 11 2023 H S X B R and other elite services, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा आपका फॉर्म। ठीक है, तो इसमें बेसिक इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, तीन स्टेप में आपको फॉर्म भरना है। पहले साइन अप करना है जो कि बेसिक डिटेल मांगेगा आपसे, इसमें मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, ये सब आप भर के देंगे, अपनी डिटेल्स बेसिक डालेंगे। उसके बाद आपको एक ओटीपी आएगा ईमेल पे और एक आएगा मोबाइल नंबर पे, दोनों आप डालेंगे तो आपकी यूजर आईडी बन जाएगी। और उसके बाद आप सेकंड स्टेज पे जा सकते हैं जहां पे ये सब आपको करना है, जहां पे पूरा का पूरा फॉर्म भरा जाएगा, डिटेल्स भरी जाएंगी। ठीक है, तो इसके अंदर क्या रहेगा कि ये आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर भी अपलोड करने हैं, डॉक्यूमेंट्स भी, सब कुछ मेन स्टेज यही है इसकी। लास्ट में आपको पेमेंट करनी है, जो कि आप कोई भी debit card, credit card, internet banking किसी से भी कर सकते हैं, बहुत आसान है ये। तो ये आप कर सकते हैं इसके थ्रू। तो ये तीन स्टेप में होगा। तो आप जैसे यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे ना, तो ये खुल जाता है आपका पेज। इसमें आपको basic detail, name of the applicant, citizenship आपकी क्या स्टेटस है, हरियाणा के डोमिसाइल हैं कि नहीं आप, जेंडर, ये सब बेसिक डिटेल्स हैं। आधार इसमें मैंडेटरी है तो ये आप सिलेक्ट जरूर ये भरने ना आधार नंबर, ठीक है, और ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर। जैसे ही आप इसमें कंटिन्यू क्लिक करेंगे आपको एक ओटीपी आ जाएगा, आपके मोबाइल पे अलग आएगा और ईमेल एड्रेस पे अलग आएगा, दोनों को आपको डालना है। और उसके बाद आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड का एसएमएस और ईमेल आ जाएगा इमीडिएटली। ठीक है, तो ये सब करने के बाद जब आप लॉगिन करेंगे, यहाँ से ये लॉगिन करेंगे, आप लॉगिन हो जाएंगे और उसके बाद आपको क्या क्या भरना है वो मैं अब आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। ठीक है, जो मेरे फॉर्म के अंदर है। ठीक है, तो ये सब हमने देख लिया। उसके बाद आपका देखना है हमने फॉर्म में क्या क्या चीजें आएंगी। तो सबसे पहले आपको ये ऑटोमेटिकली रिफिल फिल, फिल होके आ जाएगा पेज। ये रजिस्ट्रेशन इन्फो जो आप देख रहे हैं टैब यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद आपको बेसिक डिटेल्स भरनी है, क्या क्या बेसिक डिटेल्स हैं, ये चार टैब्स आपको बेसिकली पूरे करने हैं। Basic detail, educational qualification, document upload. तो मदर नेम, फादर नेम भरना है, ठीक है। उसके बाद ये सारे ये चेकलिस्ट हैं, ये आप भर लेना, ज़्यादातर नो ही है आपका आंसर, या जिसका यस है तो जिसमें तो कर देना उस हिसाब से, ठीक है ना। तो ये करना है। उसके बाद आपको एड्रेस भरना है अपना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आपका सेम एड्रेस है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, तो इस पर टिक करेंगे तो ये नीचे अपने आप भर जाएंगे। तो ये सब आपको करना है, फिल कर देना, ये सिंपल है, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ इस पर। पोस्ट प्रेफरेंस ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू से सिलेक्ट करना है हर पोस्ट के आगे जा जाके एक एक वन टू ऐसे ये ट्वेल्व तक है, ये सारी की सारी आपको सिलेक्ट करनी है ऑर्डर के अंदर, ठीक।
उसके बाद हाइट, ये सेंटीमीटर में या आप किस लिख लेना, उसके आगे आप लिख सकते हो यूनिट्स। ऐसे मैंने सेंटीमीटर में लिखे तो मैंने लिख दिया 175 सेंटीमीटर आगे उसके। ऐसी चेस्ट एक्सपेंडेड और अनएक्सपेंडेड, ये आप इसमें फिगर्स इंचेस में आप इंची टेप से नाप लेना, आराम से अवेलेबल होगी। यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट मेंस एग्जामिनेशन में आप कौन सा ऑप्ट करने वाले हैं ये आपको मेंशन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बाद में आप चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सोच समझ के करना है इसको, खास करके नए स्टूडेंट्स जो हैं। सेव और कंटिन्यू करेंगे तो इसके बाद आप अगले टैब पे आ जाएंगे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा आपको भरने में, लेकिन आप ये जो अपलोड करने हैं ना ये पहले से रेडी करके रखना, नहीं तो ये पेज टाइम आउट हो जाता है और लॉग आउट हो जाता है सिस्टम। तो सब कुछ रेडी रखना, सीधा आपको टाइप करना है और अपलोड करना है फटाफट। तो आपको टेंथ ट्वेल्थ ऐसे ही नीचे यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की डिटेल्स डालनी है, ठीक है। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो उसकी डिटेल डालनी है, ये सब आपको भरने हैं, सब्जेक्ट्स भरने हैं, ठीक है ना। ऐसे division, year of passing, percentage, तो ये सब आप भर लेंगे। उसके बाद अगर साइड में आप जब स्क्रॉल करेंगे, इसके साथ में मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये सारे अपलोड करने हैं आपको, और हर फाइल को अलग-अलग अपलोड करना है, और मैक्सिमम एक एमबी की फाइल हो सकती है, इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ये अगर आपकी वन एमबी से ज्यादा आ रही है स्कैन करने के बाद पीडीएफ फॉर्मेट में, तो उसको कैसे कंप्रेस करना है वो भी हम देख लेंगे बाद में। अगर आपको आता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो जिसको नहीं आता तो बाद में देख लेना, ठीक है। वीडियो के एंड में दिया हुआ है कैसे करना है आपको। तो आप इसके अंदर आप जो है आ, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं। अगर आपका स्कैनर है तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप मोबाइल अगर अच्छी क्वालिटी का है आपका, जिसका कैमरा अच्छा है, तो उसके थ्रू आप एडोब स्कैन एक ऐप आती है जिसमें पीडीएफ आप अच्छे से कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उससे आप स्कैन कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स। तो इसके अंदर क्या है कि मल्टीपल पेजेस हैं, जैसे मार्क किसी मार्कशीट में आपके दो पेजेस या तीन पेज हैं, ठीक है, तो उसके अंदर आप एक ही फाइल में रखना वो सारे, और ये ऐसे अलग अलग टेंथ की ट्वेल्थ की अलग अलग आपको अपलोड करनी है, एक एक करके चूज करनी है और अपलोड अलग अलग करनी है। और ये नीचे लिखा जाता है, जब आप अपलोड कर देते हैं, जैसे मैंने टेंथ की अपलोड करी तो यहाँ नीचे लिखा आ गया, ये इनका कोड आ गया, ये टेंथ की मार्कशीट हो गई, टेंथ की डिग्री हो गई। ये ध्यान से करना, थोड़ा एक दूसरे में मत कर देना, ठीक है। ऐसे ग्रेजुएशन की मार्कशीट अगर आपकी अलग अलग साल की है, तो जैसे इंजीनियरिंग वालों की आठ सेमेस्टर होंगे तो आठ अलग अलग होंगी, तो मैंने तो सारी नहीं करी है, सिर्फ कंसोलिडेटेड मार्कशीट आप अपलोड कर देना। मैंने कंसोलिडेटेड ही करी है क्योंकि एक एमबी में आएगी नहीं और ज़्यादा, तो अगर आपकी सारी आ रही है एक एमबी में आठों सेमेस्टर की तो बहुत अच्छा है, नहीं तो कंसोलिडेटेड करी है मैंने, ये आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे, फिर आप आ जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ये लिखा है duly signed photograph of the candidate. तो ये ड्यूली साइंड वर्ड जो है ना, ये कहीं नहीं था, ये लास्ट में जब मैं पहुंचा यहाँ पे तो मेरे को पता चला साइन करके अपलोड करनी है, तो मैं पुरानी वाली को मॉडिफाई करके अपलोड कर रहा था, वो नहीं हो रही थी, ठीक है। और इसके अंदर ये आप देखेंगे ना, मिनिमम हंड्रेड बाय हंड्रेड पिक्सल और मैक्सिमम वन फिफ्टी। तो ये जो वन फिफ्टी का चेक लगाया ना, ये आपकी अपलोड ही नहीं करने देगा पुरानी फोटो आपको, ठीक है ना। तो अब इसको कैसे करना है ये भी मैं आपको बाद में बता दूंगा अलग अलग सॉफ्टवेयर से, वीडियो के एंड में वो भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ।
फिर जब ये सबमिट कर देंगे आप, पेमेंट हो जाएगी, ठीक है। थर्ड स्टेज पे आप पहुंच जाएंगे, प्रीव्यू एंड सबमिट आएगा यहाँ पे, ये नीचे देख रहे हैं आप, ये प्रीव्यू एंड सबमिट है यहाँ पे नीचे, सबसे नीचे, ठीक है ना। तो इसको क्लिक करेंगे तो आप इसको एक बारी फॉर्म, फॉर्म में आ जाएगा पूरा पेज ही वाइज, और आप उसको देख लेना एक बारी और सबमिट करेंगे तो आपको एक, अ, पेमेंट का टैब आ जाएगा, जो पेमेंट आपको करनी होगी। उसके बाद आप इसको प्रिंट कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशन को जो आपने भरा है फॉर्म, ठीक है। तो ये बेसिक प्रोसेस है कि आपको क्या फॉलो करना है, क्या क्या चीजें आपको करनी है। अब दूसरी चीज पे आते हैं, क्या है कि फोटोज और डॉक्यूमेंट्स। तो फोटो को कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अलग-अलग वो हैं इसके अंदर सॉफ्टवेयर जो आप यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको अपनी फोटो पे बेसिक जो है, ये पासपोर्ट साइज फोटो है, स्कैन्ड है, ये साइंड नहीं है, साइंड वाली आप देख लेना, अपना कर लेना साइन, इसके नीचे ही करा है मैंने साइन इस पे, ठीक है। साइड में भी कर सकते हैं, नीचे भी कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखना कि फेस पे ना आए साइन, वो ठीक है ना, वो कभी रिजेक्ट होने के चांस हो जाते हैं, तो फेस पे ना आए या नीचे कहीं पे भी आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं ये फोटो जो है ये 111 केबी की तो है, एक एमबी से तो कम है, पर इसके जो आप पिक्सल देखेंगे ना वो कैसे देखते हैं, प्रॉपर्टीज में जाके, ठीक है। तो एक ये केबी ये आगे कितने साइज है इसका, और डिटेल्स में आप जाएंगे ना तो ये पिक्सल आ जाते हैं। तो ये बड़ी है, देखो डेढ़ सौ डेढ़ सौ की चाहिए पिक्सल, और यहाँ पे दे रखा है 900 और 1100 पिक्सल की है ये मेरी फोटो। तो इसको मैं कैसे रिसाइज करता हूँ ये अब मैं आपको अलग-अलग तरीकों से बताता हूँ। दो तीन तरीके हैं। ओपन विद करेंगे राइट क्लिक करने के बाद, तो पेंट में भी कर सकते हैं आप इसके अंदर। तो ये जैसे मैं पेंट में खोल लेता हूँ, ठीक है ना। तो पेंट में यहाँ पे रिसाइज इमेज का आता है, ये देखिए टॉप में यहाँ पे, ये देखिए ये रिसाइज इमेज का है। तो इसको आप क्लिक करेंगे ना तो आपसे ये पूछ लेगा, यहाँ पे परसेंटेज टर्म्स में पूछेगा, और ये पिक्सल, इस पे क्लिक करेंगे तो आप इसको यहाँ पे ना, जैसे ये जो पुराने हैं एक्चुअल पिक्सल ये आ रहे हैं, तो आप इसको 150 कर देना, ठीक है। और ये दूसरा वाला अपने आप आ रहा है। अब ये 150 से ज्यादा हो रहा है तो इसका मतलब जो वर्टिकल है लेंथ वो मेरी ज्यादा है, तो मैं इसको 150 कर देता हूँ, तो ये अपने आप एडजस्ट हो जाते हैं यहाँ पे। इसको ओके करते ही ये आपकी पिक्चर सेव हो जाएगी ऑटोमेटिकली। आप इसको आप फॉर्मेट में कर सकते हैं, ऐसे ही आप साइन में कर लेना, ठीक है। तो ये पेंट वाला तरीका हो गया। और यदि आपका इसके दूसरा ऐप है आपके पास, तो मैं आपको एक और इससे बता देता हूँ, ये फोटोज वाले से भी कर सकते हैं आप, ठीक है। फोटो गैलरी वाले से भी कर सकते हैं आप, किसी भी फॉर्म में कर सकते हैं। तो ये फोटोज वाले में दिखा देता हूँ कैसे होता है, ये विंडोज का ही है। तो इसमें आप फोटो खोलेंगे तो ठीक है, इसमें आपको राइट क्लिक करेंगे ना तो रीसाइज इमेज का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे भी वही सेम पिक्सल आप एडजस्ट करेंगे। फाइल एक्सटेंशन का सबसे ज्यादा फायदा है इसके अंदर, क्योंकि जेपीजी में ही होनी है, अगर आपकी जेपीईजी है तो वो नहीं करने देता है अपलोड। तो यहाँ से आप फाइल, फाइल एक्सटेंशन भी इसकी सेट कर सकते हैं। इसको सेव करेंगे, बिल्कुल उसी फॉर्मेट में आ जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही आपको फोटो और साइन करने हैं, अलग-अलग सॉफ्टवेयर है, तो ये पेंट तो सब में ही होता है ना विंडोज का, उससे आप कर सकते हैं, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट का देख लेते हैं, जैसे मेरा टेंथ का सर्टिफिकेट है, अब इसकी आप देखेंगे नीचे तो ये है 179 एमबी का, ठीक है। जैसे ये, अ, वन सेवेंटी नाइन एम बी का है ये, सॉरी one point seven nine M B का है। तो अब इसको मेरे को एक एम बी से कम करने हैं सारे डॉक्यूमेंट, तो मैं इसमें कैसे करूँ, ठीक है। तो इसके लिए तो आप ऐप्स यूज़ कर सकते हैं, ऑनलाइन फ्री ऐप्स है, मैंने वहीं से करा था। जैसे आप यहाँ पे कोई भी, ठीक है, तो आप इसमें से कोई भी आप एक यहाँ पे गूगल पे आप लिखेंगे, ठीक है, कंप्रेस पीडीएफ, तो ये दो तीन वेबसाइट जो है शुरू की, ये काफ़ी फ्री हैं और ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट्स हैं, आपका काम हो जाएगा, ना कोई वाटर मार्क आएगा ना कोई कुछ आएगा, तो कोई भी आप ले सकते हैं इसमें से, ठीक है। तो ये जैसे मैं ये वाली लेता हूँ स्मॉल पीडीएफ, तो इसमें चूज फाइल करेंगे आप, क्लिक कौन सी करनी है, ठीक है। तो मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये वाली फाइल है टेंथ सर्टिफिकेट, मैं इसमें अपलोड करूँगा, ठीक है। और ये देख रहा है आपको, ये स्ट्रॉन्ग कंप्रेशन है। अब ये वन एम बी से ज़्यादा आ रहा है, ठीक है, इस वाली में। तो ये वाली साइड में मतलब इसमें मेरे को पैसे देने पड़ेंगे, तो ये वाली साइड नहीं लेते, कोई और साइड ले लेते हैं, ऊपर वाली ले लेते हैं, इसमें अच्छा फ्री में हो जाएगा, ठीक है। आपको दो तीन देख लेना यार कहीं पे भी हिसाब से। तो इसमें सिलेक्ट फाइल करेंगे आप, ये अपलोड करेंगे, ठीक है। तो इसमें आप रिकमेंडेड कंप्रेशन पे ही रखना है इसको, ज़्यादा लेस करोगे तो ख़राब हो जाएगी। तो रिकमेंडेड कंप्रेशन पे करके इसको कंप्रेस क्लिक कर देना, तो ये आपकी कंप्रेस होके हो गई तीन सौ अट्ठावन के बी की। इसको डाउनलोड करेंगे तो यहाँ आपकी डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है ना। तो ऐसे आप इसको कंप्रेस कर सकते हैं आसानी से, सारे डॉक्यूमेंट्स कर लेना, रेडी रखना, ठीक है। और फोटो का जरूर ध्यान रखना, वो साइंड ही चाहिए अभी तक, मतलब यही पता चला है कि साइंड ही चाहिए उसके अंदर, क्योंकि और बाकी जगह वो लिखा है, पर जब फॉर्म भर रहे हैं तो Duly Signed लिखा है, तो साइन करके अपलोड कर देना, ठीक है ना। अगर कोई क्लैरिफिकेशन अगर आपको लेनी है इसके लिए तो आप HPSC को कॉल कर सकते हैं, उनकी वेबसाइट पे नंबर्स दिए गए हैं, एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट में आप बात करना, आपको क्लियरिफाई कर देंगे अगर आपको डाउट है इसमें। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए कि फॉर्म कैसे भरना है HCS का, उसकी एक कोशिश की है। अगर आपके व्यूज थोड़े अलग हैं या अलग तरीके से आपको लगता है मैंने कुछ गलत किया है तो कमेंट्स में आप बता सकते हैं, हम डिस्कस कर लेंगे। पर मेरे हिसाब से ये बेस्ट तरीका है, इजी तरीका है जो कि मैंने फॉलो किया है। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, prelims HCS 2023 को शुरू करेंगे, जिसमें कि करंट अफेयर्स कवर करते हैं हम, हरियाणा से रिलेटेड स्पेसिफिक टॉपिक्स भी हम कवर करने वाले हैं prelims HCS सीरीज के अंदर। तो यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, एज वही एक एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है हमारा आपके साथ इतनी मेहनत करने का। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning.